नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये है Shahjahanpur का आउटर, जहाँ से हम आपके लिए ये पार्ट 2 लेकर के आए हैं। पार्ट 1 इससे पूर्व जो हमने वीडियो किया सी आर एस निरीक्षण से पूर्व क्या तैयारियां चल रही हैं Shahjahanpur में, हमने उसमें आपको एनआर साइड का यानी उत्तर रेलवे की तरफ का जो सेक्शन है, जो पोर्शन है जहां पर मेगा ब्लॉक के कार्य हुए थे, उसको दिखाया था। ट्रैक पैकिंग मशीन किस प्रकार से कार्य कर रही है उसको हमने आपको दिखाया पार्ट 1 में। ये पार्ट 2 अब हम आपको ढकाताल की तरफ से, जिधर NER का हमारा सेक्शन है, यहाँ, यहाँ पर जहाँ पर पहले छोटी लाइन हुआ करती थी, उस तरफ अब हम आपको लेकर के चलेंगे और दिखाएंगे किस प्रकार से यहाँ पर क्या कुछ कार्यों का निरीक्षण हो रहा है। सामने आप देख सकते हैं सिग्नल यहाँ पर किस प्रकार से जल रहा है, जंक्शन बॉक्सेस वगैरह सब पेंट हो गए हैं। और सामने की दिशा में आप देख सकते हैं किस प्रकार से जो ढकाताल का तालाब है उसको भी ग्रे कलर में देखिए पेंट कर दिया गया है। जो यहाँ पर स्लैब डाले गए थे, जो ब्रिज तैयार किया गया था, यहाँ पर वाटर बॉडी थी, पानी भरा रहता है, तालाब है बहुत बड़ा सा, जिसके फिर राइट साइड पे उधर डबल ट्रैक हमारा इलेक्ट्रीफाइड रूट बरेली से जो आ रहा है, लखनऊ की दिशा में जाने वाला लखनऊ बरेली रूट वो आ जाता है। ये आप देख सकते हैं पुल के ऊपर जो ढकाताल के पास है, एक प्रकार की दोनों तरफ बहुत बढ़िया यहाँ पर रिटेनिंग वॉल दी गई है। बीच में लाल कलर से, रेड कलर से आप देख सकते हैं जो ट्रैक है उसको किस प्रकार से यहाँ पर पेंट किया गया है। हम आपको एक एक चीज़ बहुत बारीकी से दिखाने की कोशिश करेंगे। पॉइंट आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कैची है उसका जो बॉक्स है उसके ऊपर नंबरिंग पीले रंग में लिख दी गई है, अंकित हो गई है। साथ में जो ट्रैक्स हैं आप देख सकते हैं किस प्रकार से कंक्रीट के जो स्लीपर्स होते हैं उनको यहाँ पर पेंट किया गया है। ये वीडियो भेजा है दीपक कुमार शर्मा ने, हमारे रेल रिपोर्टर Shahjahanpur से। और Shahjahanpur से मेगा ब्लॉक के ऊपर जितना भी मेगा कवरेज हमने अपने चैनल पर दिया है आपके लिए, विशेषकर सब्सक्राइबर्स के लिए कराया है, वो आप एक एक करके प्लेलिस्ट में भी जा कर के सारे वीडियोस देख सकते हैं। सारा अमान परिवर्तन हमने वहाँ पर प्रिजर्व कर दिया है। गेज कन्वर्जन का काम जो हुआ है पीलीभीत जंक्शन से Shahjahanpur तक, इसका अब फाइनल टेस्ट, फाइनल एग्ज़ाम की जो तारीख है 4 अगस्त, वो नज़दीक आ गई है। और सी आर एस इंस्पेक्शन की तैयारियां यहाँ पर तेज़ हो गई हैं। साइन बोर्ड आप देख सकते हैं यहाँ पर किस प्रकार से लिखा हुआ है। एक एक चीज़ जो यहाँ पर जो डिटेल्स हैं रेलखंड के वो सारे दिए हुए हैं। यहाँ पर देखिए कैंची के पास जो ट्रैक है उस पर आप देख सकते हैं यहाँ पर किस प्रकार से सारी चीज़ें, जितने भी सर्किट्स हैं, सब कुछ पेंट और सारी कुछ चीज़ें यहाँ पर तैयारियाँ। दिन भर आज अधिकारी यहाँ पर आकर के चीज़ों को परखते रहे, चेक करते रहे।
पैनल रूम हो, रिले रूम हो, सिग्नल का जितना भी कार्य हुआ है यहाँ पर आप देख सकते हैं, सारे सिग्नल्स ग्लो कर रहे हैं जंक्शन बॉक्सेस पर, आपको अभी दिख रहा होगा, आपने देखा होगा लोग वहाँ पर खड़े हुए हैं। तो एक एक चीज़ चेक हो रही है। ये देखिए छोटे छोटे यहाँ पर जितने भी चीज़ें हैं, डिटेलिंग जिसको हम कहते हैं सेक्शन की जो लिखी जाती है वो यहाँ पर लिखी हुई है। ट्रैक्स के किनारे ये जो छोटे छोटे आपको साइन बोर्ड्स दिखते हैं जिसमें सारी इन्फॉर्मेशन होती है। और अब हम जिधर NER का हमारा सेक्शन है, जिधर ट्रैक्स जाके टर्मिनेट हो जाएंगे, एंड हो जाएंगे, जहाँ पर पहले छोटी लाइन थी, दो प्लेटफॉर्म्स यहाँ पर तैयार हो गए हैं, बहुत शानदार। हालांकि अभी कुछ कार्य बाकी हैं, जैसे पैदल पुल बनना, फुट ओवरब्रिज का कार्य बाकी है, वो बाद में होता रहेगा धीमे धीमे। अभी पहली प्राथमिकता रेलवे की, हमारे इज्जत नगर मंडल की, इस रेलखंड को खोलने की है जनता के लिए, ताकि जो यातायात है यहाँ पर रेलगाड़ियों का संचालन वो फिर से बहाल हो सके, जिससे जो दैनिक यात्री हैं, जिनको पीलीभीत की दिशा में, जिनको टनकपुर की दिशा में आगे यात्रा करनी है, तमाम सारे श्रद्धालु हैं जो माता पूर्णागिरी के दरबार जाते हैं दर्शन करने, उनके लिए डेली स्टूडेंट्स तमाम अप डाउन करते हैं, ऑफिस वाले हैं, तो सभी के लिए पहली प्राथमिकता जो इज्जत नगर मंडल की अब है वो है रेलगाड़ियों के संचालन की। और 15 अगस्त तक कोशिश की जा रही है जनता को रेल का तोहफा देने की। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो प्लेटफॉर्म्स की बाउंड्री है बहुत सुंदर नीले रंग में और सफ़ेद रंग में पेंट हो गई है। बेंचेस अपनी जगह बहुत व्यवस्थित हो गई है। दिन भर आज जिधर छोटी लाइन का ये हमारा स्टेशन हुआ करता था कभी, अब आज आप देख सकते हैं जब बड़ी लाइन हो गई अमान परिवर्तन के बाद तो कितना चमक रहा है। नई एलईडी लाइट्स, ऊंचे प्लेटफॉर्म्स, और यहाँ पर आज दिन भर सफाई कर्मचारी साफ सफाई करते रहे, क्योंकि सीआरएस इंस्पेक्शन के वक्त हर चीज़ बिल्कुल चकाचक और चमाचम मिलनी चाहिए, स्पिक एंड स्पैन जिसको हम कहते हैं। अभी छोटे-छोटे कुछ कार्य हालांकि पेंडिंग है, बाकी हैं, धीरे-धीरे होते रहेंगे। कोरोना में भी काफ़ी चीज़ें डिले हो गई, इसमें कोई संदेह नहीं कि ऐसी बीमारी सदियों में एक बार आती है, इस प्रकार का कोई पेंडेमिक जिसने कि रेलवे को भी पूरी तरह से झकझोर दिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से जो पेयजल व्यवस्था है बहुत ही खूबसूरत, यहाँ पर टाइल्स लगाए गए हैं और नल लगे हैं। इसकी साफ़ सफाई, रख रखाव और मेंटेनेंस का ज़िम्मा जो यहाँ पर यात्री हैं, लोकल्स हैं, स्थानीय लोग हैं, उनका सहयोग इसमें होना बहुत आवश्यक है, तभी ये साफ़ सफाई रह पाएगी, स्वच्छता रह पाएगी। रेलवे अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती है स्वच्छता को रखने की, लेकिन ये हमारी हर नागरिक की अपनी जिम्मेदारी भी है कि वो स्टेशन के जो परिसर हैं, प्लेटफॉर्म हो या सर्कुलेटिंग एरिया हो, इधर उधर आप न थूकें या गंदगी ना फैलाएं और अपने एरिया को, अपने परिसर को स्टेशन के जो आप यूज़ करेंगे, आपके बच्चे यूज़ करते हैं, आपके मित्र यूज़ करते हैं, इसको साफ़ सफाई से आप बिल्कुल चकमकाता रहे ताकि कोई गंदगी यहाँ पर ना दिखे। क्योंकि जितनी अच्छी चीज़ें यहाँ पर बना करके दी हैं, शेल्टर्स आप देख सकते हैं छोटे-छोटे बहुत अच्छे लगे हुए हैं, बेंचेस उसके नीचे सब चीज़ व्यवस्थित है। तो यहाँ पर अब साफ़ सफाई का ज़िम्मा जनता के ऊपर भी है। पब्लिक यूटिलिटीज़ की यहाँ पर देखिए कॉम्प्लेक्स है, टॉयलेट बाथरूम यहाँ पर सब बने हुए हैं।
और आप देख सकते हैं किस प्रकार से यहाँ पर सारी चीज़ों की तैयारी, सारी बिल्डिंग पेंट हो चुकी है। आप देख सकते हैं काफ़ी स्वच्छ स्टेशन नज़र आ रहा है और थोड़ा बहुत बारिश का जो पानी है कहीं-कहीं दिख रहा है आपको। ये आप देख सकते हैं स्टाफ का जो कोच होता है यहाँ पर खड़ा हुआ है। अब सी आर एस इंस्पेक्शन का सबको बेसब्री से इंतज़ार है, किस प्रकार से सी आर एस निरीक्षण होता है और उसके बाद स्पीड ट्रायल हो जाएगा। पाँच घंटे में लगभग ये सारा जो कार्यक्रम है सी आर एस निरीक्षण का ये पूरा हो जाना चाहिए। और उसके बाद उम्मीद है कि जैसे ही सी आर एस साहब अपना ओके सर्टिफिकेट देंगे, अपनी हामी भरेंगे, उसके तुरंत बाद से सबसे पहले मालगाड़ियों का जो संचालन है गुड्स ट्रेन का वो शुरू किया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से स्टाफ देखिए साफ़ सफाई कर रहा है, ट्रैक्स पर जो भी ग्रीस लगाने का काम है और बाकी चीज़ें भी जो हो रही हैं। देखिए हाइड्रेंट पाइप जो हैं जिससे कोचेस में पानी भरा जाता है, नीले रंग में पेंट हो गए हैं वो भी। सामने सिग्नल्स आपको दिख रहा होगा, ये सिग्नल हमेशा लाल रहेंगे क्योंकि इसके आगे लाइन नहीं है। यहाँ से शंटिंग सिग्नल की जो मदद से लोकोमोटिव है उसको रिवर्स किया जाएगा वापस, फिर पीलीभीत जंक्शन की दिशा में ट्रेन यहाँ से जाएगी। और रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य भी बहुत तेज़ी से ग्रीन पावर कंपनी कर रही है और उम्मीद है कि अक्टूबर तक Shahjahanpur तक मास्ट डालते हुए, तार लगाते हुए कंपनी आ जाएगी। क्योंकि आपने देखा पूर्व के वीडियो में हमने दिखाया था शहबाज नगर में भी फाउंडेशन स्टेशन के ऊपर बना ली गई हैं। मास्ट बहुत जल्दी पड़ता है, फटाफट इरेक्ट होगा और उसके बाद वायरिंग का काम तेज़ी से किया जाएगा। सिग्नल आप देख सकते हैं यहाँ पर लाल कलर का सिग्नल दिख रहा होगा जिसके नीचे शंटिंग वाले एलईडी लाइट्स लगी हुई हैं, क्योंकि यहाँ से आगे ट्रेन नहीं जाएगी, आगे जाकर के ट्रैक एंड हो जाता है। फिर यहाँ से वापस रिवर्स में ट्रेन पीलीभीत जंक्शन की दिशा में, टनकपुर की दिशा में जाएगी। और दो रेलगाड़ियाँ सुनने में आ रहा है, जैसा सूत्र बता रहे हैं कि शुरुआत होगी, एक पीलीभीत से लेकर Shahjahanpur के बीच चलेगी, दूसरी टनकपुर से पीलीभीत होते हुए Shahjahanpur तक चलेगी। यानी कि एक आपको टनकपुर के लिए, एक Shahjahanpur के लिए रेलगाड़ी मिलने की संभावना है। अभी मैं कोई कंफर्म इस पर नहीं हूँ, जैसा सोर्सेज बता रहे हैं कि दो ट्रेनों से शायद शुरुआत होगी। अगर अधिक मिल जाती हैं तो बहुत अच्छा है, जनता को फ़ायदा होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से सामने से आपको ट्रॉली आते हुए दिख रही होगी। दिन भर आज ट्रॉली से निरीक्षण होता रहा। काफ़ी सारे अधिकारी जो इस प्रोजेक्ट से जुड़े हुए हैं वो लगे रहे, चेक करते रहे चीज़ों को कि कहीं पर कोई कमी हो तो उसको दुरुस्त कर लिया जाए। सामने आप देख सकते हैं किस प्रकार से मोटर ट्रॉली आ रही है, सिग्नल यहाँ पर सब जल रहे हैं। तो सब चीज़ NER साइड भी तैयार है, बिल्डिंग वगैरह सब पेंट हो चुकी है, ट्रैक्स सारे पेंट हैं, सब चीज़ रेडी है। अब बस सी आर एस इंस्पेक्शन का इंतज़ार है और जो भी अपडेट आगे आएगी हम बिल्कुल आप तक पहुंचाएंगे।